Lead generation strategies in digital marketing. आज का हमारा वीडियो को यही टॉपिक और इसके अंदर हम काफी सारी Details में समझने वाले हैं lead generation process को, जिसमें सबसे पहले हम समझेंगे कि लीड होती क्या है, दूसरा प्रोसेस ऑफ lead generation, फिर उसके बाद में किस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है लीड को कस्टमर के अंदर, और उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे the importance of remarketing. Then हम यहाँ पे कवर अप करने वाले हैं कि किस तरीके से आप ट्रस्ट गेन करके ज्यादा से ज्यादा लीड्स को कस्टमर में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। इस पूरे प्रोसेस को हम 7 स्टेप्स के अंदर कवर अप करने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं पूरे 7 steps of lead generation strategies in digital marketing. जानने के लिए वीडियो को गाइस एंड तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला, to understand what is lead. Lead होती क्या है? सो बेसिकली लीड क्या है कि एक ऐसा कस्टमर जो अभी तक हमारा कस्टमर बना नहीं है, लेकिन वो कस्टमर बन सकता है। लेकिन वो कस्टमर कौन है, कहां है, कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए हम अपने पास कुछ प्रोसेस करते हैं। उस प्रोसेस के बाद में उस कस्टमर का नाम, ईमेल आईडी या कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह जब हमारे पास आ जाता है, तब जाकर वो जो रिकॉर्ड हुआ डॉक्यूमेंट है उसको हम लीड कहते हैं। यानी कि हमारे पास में सिर्फ अभी कस्टमर की इंफॉर्मेशन आई है, अभी तक वो हमारा कस्टमर नहीं बना है, इसी को हम यहाँ पे लीड कहते हैं। अब वो कस्टमर बनेगा कि नहीं बनेगा ये आपके आगे के प्रोसेस के ऊपर डिपेंड करता है। सो आई होप कि लीड क्या है ये समझ में आ गया। अब सेकंड समझते हैं the process of lead generation. Process of lead generation की बात करें तो सबसे पहले जिस भी प्रोडक्ट या सर्विस के लिए हम लीड जनरेट करने वाले हैं, अब इसमें हमें जो है ये जानना पड़ेगा कि वो प्रोसेस क्या हो सकता है, कैसे उस कस्टमर तक पहुंचेंगे। तो पहला होता है रिसर्च। रिसर्च कहने का मतलब है कि जो भी हमारा प्रोडक्ट है या सर्विस है उसके लिए किस तरीके का हमारे पास में टारगेट ऑडियंस होना चाहिए। क्या वो आपका, अगर हम एड कैंपेन रन कर रहे हैं तो क्या वो टारगेट ऑडियंस हमें यूट्यूब के ऊपर मिल सकता है, आपका इंस्टाग्राम पे मिल सकता है, आपका फेसबुक पे मिल सकता है। यानी कि ये रिसर्च करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद इसी प्रोसेस के अंदर हम ये देखेंगे कि किस तरीके से एक अच्छा कंटेंट जो है वो हमारे लीड को हमारे तक ला सकता है। और फिर इसके अंदर आता है lead generation, यहाँ पे डेटाबेस। Lead generation डेटाबेस कहने का मतलब है कि अगर आपको पता है कि आपका जो टारगेट ऑडियंस है वो कहां है, तो डेफिनेटली वहां से हम उस डेटाबेस को अपने सोर्स के पास में लेकर आएंगे। तो ये होता है आपका पहले प्रोसेस ऑफ lead generation के अंदर। अभी फाइनली थर्ड की बात करें तो थर्ड होता है create landing page that are easy to understand.
लैंडिंग पेज क्या होता है पहले उसके बारे में समझते हैं। लैंडिंग पेज एक ऐसा पेज होता है हमारी वेबसाइट के ऊपर में जिसके ऊपर में पर्टिकुलर एक प्रोडक्ट या फिर एक सर्विस के बारे में ही पूरी डिटेल में जानकारी दी होती है। सो बेसिकली यहां पर सबसे पहले आता है कि आपका लैंडिंग पेज जो है उसकी स्ट्रेटजीज क्या होनी चाहिए क्रिएट करने की। सो, पहला आपका आता है यहाँ पे दी सिंपल लेआउट होना चाहिए, राइट? सिंपल लेआउट जो कि आसानी से समझ में आ जाए, और उस पेज के ऊपर में जो हमने लैंग्वेज लिखी है यानी कि जो कंटेंट का इस्तेमाल करा है वो भी बहुत सिंपल लैंग्वेज भी होनी चाहिए, यानी कि बहुत आसानी से वो कस्टमर को हमारे जो है उसको समझ में आ जाए। और तीसरा होता है आपका सीटीए प्रॉपर लोकेशन पे उसको ऐड करना, यानी कि कॉल टू एक्शन का जो बटन है वो आपने परफेक्ट लोकेशंस के ऊपर में ऐड करना। तो ये आपका लैंडिंग पेजेस का इंपॉर्टेंस है। चौथा अगर हम बात करें यहाँ पे create effective advertisement. Effective advertisement कहने का मतलब है जब भी आप चाहे वीडियो के माध्यम से एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं या फिर जो है आप किसी पोस्टर्स के द्वारा सोशल मीडिया पे एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, तो ऐसे में या फिर कंटेंट के जरिए आप जो है एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, कंटेंट मार्केटिंग कर रहे हैं, तो ऐसे में यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपका जो एडवर्टाइजमेंट है वो प्रॉपर तरीके से, सिस्टमैटिक तरीके से पहले 30 सेकेंड्स बहुत अच्छे से आपने चीजों को कैप्चर करना है। लाइक प्रोडक्ट है तो उसके क्या बेनिफिट्स हैं, आपको क्यों ये प्रोडक्ट खरीदना चाहिए और आपको हमसे ही ये प्रोडक्ट क्यों खरीदना चाहिए एक्सेट्रा। अगर हम कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो सिमिलर कॉन्सेप्ट आपका सर्विस के लिए भी एप्लीकेबल होता है। और ये जब एक प्रॉपर तरीके से हम स्क्रिप्टिंग करके जब एड बनाएंगे तो डेफिनेटली उसका इफेक्ट भी नजर आएगा। पांचवा फिर हम बात करते हैं कन्वर्ट लीड इनटू क्लाइंट्स। ये एक बड़ा डिफिकल्ट और पेचीदा आप कह सकते हैं प्रोसेस होता है। सो बेसिकली यहां पे कई डिफरेंट डिफरेंट तरीकों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला होता है आपका ऑनलाइन वर्कशॉप्स। आप ऑनलाइन वर्कशॉप्स ले सकते हैं बिकॉज अभी तक आपके क्लाइंट को आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विस के बारे में पूरी जानकारी नहीं है। तो अब आप जो वर्कशॉप्स लोगे या फिर आप जो वेबिनार्स लोगे उसके अंदर आप अपने बारे में बताओगे, अपनी प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में बताओगे, अपनी सर्विसेज के बारे में पूरा डिटेल में बताओगे और फाइनली जब आप सारी डिटेल बता देंगे उसके बाद आप उनको बेनिफिट्स वगैरह बताओगे। उसके बाद जो है आप उनको वहीं पर सीटीए दे सकते हैं, कॉल टू एक्शन दे सकते हैं कि उनको ये खरीदना चाहिए तो कैसे खरीद सकते हैं वगैरह वगैरह, क्या उनको प्राइसिंग लगेगा। ये पहला ऑप्शन। दूसरा आपका कन्वर्ट करने का क्या है, एक अच्छा सा अपने प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में एक अच्छा ब्लॉग लिख दें जिसके अंदर बेहतरीन तरीके से आपने अपने प्रोडक्ट या सर्विस को एक्सप्लेन करना है, उसके बेनिफिट्स वगैरह क्या हैं और कैसे वो एनरो उस पर्टिकुलर सर्विस या प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं।
और इससे में पूरा आपका ब्लॉग बहुत अच्छे से बन जाएगा। तो वहां पर भी आप अपना सीटीए यानी कॉल टू एक्शन का बटन दबाकर बनाकर आप जो है अपने लीड को अपने क्लाइंट्स के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा एक और तरीका हो सकता है, आप अपना अगर यूट्यूब चैनल चला रहे हैं तो वहां पर या फिर ईमेल मार्केटिंग कर रहे हैं तो उसके जरिए, क्योंकि अब आपके पास में ऑलरेडी लीड आ चुकी है, यानी कि आपके पास में कस्टमर का नाम है, कॉन्टैक्ट नंबर है और आपके पास में ईमेल आईडीज हैं, आप ईमेल मार्केटिंग कर सकते हो, आप वीडियो मार्केटिंग कर सकते हो, आप व्हाट्सएप मार्केटिंग कर सकते हो। यानी कि यहां पर आप उनको जो है बहुत अच्छा इंपॉर्टेंस दे सकते हो। लाइक अगर आप कोई कोर्स सेल कर रहे हैं तो आप उनको जो है पीडीएफ के नोट्स वगैरह दे सकते हो, कुछ जो है आप उनके लिए ई बुक्स वगैरह दे सकते हो, या आपका कोई प्रोडक्ट एंड सर्विस है तो उससे रिलेटेड जो आपके बेनिफिट्स वगैरह हैं वो आप इन जरिए जो आपका वीडियो माध्यम है या ईमेल मार्केटिंग है या फिर आपका व्हाट्सएप मार्केटिंग, उसके जरिए आप शेयर कर सकते हैं, सो दैट कि आपके कस्टमर का एक ट्रस्ट जो है वो गेन हो सके। सिक्स्थ अगर बात करें दैट इज कॉल्ड रीमार्केटिंग। अब रीमार्केटिंग जो है ये क्यों इंपॉर्टेंट है? बेसिकली अगर आप जब भी फॉर द फर्स्ट टाइम अपने प्रोडक्ट या सर्विस के लेकर किसी भी ऑडियंस के पास जाते हैं तो उनको आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और वो आपको फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो ऐसे में एक ट्रस्ट जो है वो ब्रेक हो जाता है, ट्रस्ट नहीं बन पाता है। उसके पीछे सिंपल सा रीजन है ऑनलाइन स्कैम। ऑनलाइन स्कैम की वजह से हर कोई चाहता है कि पहले मैं अच्छे से इसको देख लूं, परख लूं, उसके बाद जो है मैं इसका जो प्रोडक्ट या सर्विस है उसको परचेस करूं। सो बेसिकली जब हम रीमार्केटिंग करते हैं तो हम हमारे जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं, जो लीड्स हैं हमारी बेसिकली, उनको हम वापस से रीच आउट करते हैं सो दैट कि उनको पता चले कि हम कंटिन्यू जो है उसके ऊपर में काम कर रहे हैं। जब रीमार्केटिंग करते चले जाते हैं तो एक बार, दो बार, तीन बार जब हम करते हैं तो कस्टमर का जो ट्रस्ट है वो इंक्रीज हो जाता है, और जैसे ट्रस्ट बनता है तो डेफिनेटली वो आपका बहुत आसानी से लीड से क्लाइंट में, कस्टमर में कन्वर्ट हो जाता है। अगर हम बात करें फाइनली सेवेंथ स्टेप की, अगर अभी तक कोई भी आपकी लीड कन्वर्ट नहीं हुई है एज अ कस्टमर, तो आप उनको फ्री ट्रायल्स दे सकते हो। फ्री ट्रायल्स कहने का मतलब अगर आपका कोई प्रोडक्ट है तो डेफिनेटली आप एक प्रोडक्ट उनको जो है दे सकते हो। अगर आपका कोई सर्विस है तो एक या दो बार आप फ्री सर्विस दे के देख सकते हो, और या फिर अगर आप ऑनलाइन कोर्सेज वगैरह सेल कर रहे हैं तो ऐसे में आप उनको एक या दो या पांच या जितने भी आप एक डेमो सेशन जो हैं, ट्रायल वर्जन्स जो हैं वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो कस्टमर है उसको आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विस के बारे में, आपके कोर्सेज के बारे में आप किस तरीके से जो है ये सारी चीजों को उनको प्रोवाइड करने वाले हैं, बहुत अच्छे से जो है आप एक्सप्लेनेशन दे सकते हो, और जिससे कस्टमर को भी एक अच्छा ट्रस्ट बन जाएगा आपके प्रोडक्ट, आपकी सर्विस के बारे में। एंड फाइनली जब वो एक ट्रस्ट बन जाएगा तो वो आपका लीड से कस्टमर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये कुछ ऐसे 7 स्टेप्स हैं जो आपको एक lead generation जो है उसका जो strategies हैं वो आपको फॉलो करनी चाहिए। अगर आप ये 7 स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो कस्टमर है वो आपके लीड से आपका कस्टमर के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि ये जो प्रोसेस है ये एक ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऑन पेपर है, ये डेफिनेटली हम अपने जितने भी कोर्सेज हैं या फिर अपनी जो सर्विसेज हैं उसके लिए इस्तेमाल करते हैं और हमारे एक्सपीरियंस के साथ में जो है मैं आपको बता पा रहा हूं कि किस तरीके से हम लीड को कस्टमर में कन्वर्ट करते हैं। सो गाइज आई होप कि आपको जो है पूरा समझ में आया होगा कि lead generation जो strategies in digital marketing है वो क्या होती हैं, किस तरीके से इसका इस्तेमाल करना है। अगर आप एक और डिटेल चाहते हो इस पूरे प्रोसेस में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख के बता सकते हैं, सो दैट कि आगे आने वाला जो वीडियो है तो डेफिनेटली आप बेस्ड ऑन योर कस्टमर आपके कमेंट्स, अगर कमेंट्स आते हैं कि इसको और आप डिटेल के अंदर जो है प्रैक्टिकल करके दिखाएं तो डेफिनेटली मैं आपको उसका प्रैक्टिकल भी करके दिखा सकता हूं, लेकिन उसके लिए आपको कमेंट जो है वो करने पड़ेंगे। तो सोच क्या रहे हो, जल्दी से नीचे साइड पे कमेंट सेक्शन में जाओ और कमेंट में लिखो कि हमें डिटेल्ड प्रैक्टिकल वीडियो चाहिए इसी प्रोसेस के ऊपर में, so that we can see कि वाकई ये काम करता है या नहीं करता है। I will see you guys in the next video, till then stay safe, good bye. और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, ये मेरा सेट है। See you in the next video.